गब मैं पहली वार डॉक्टर साब के पास आई तो मुझे ब्लेडिंग बहुत जादा हो रही थी डॉक्टर साब ने मुझे दवा दी तीन दिन के बाद मेरे ब्लेडिंग होना बंद हो गए छटे साथवे महीने में मैं पूर्ण रूप से ठीक हो गए बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी बिमारी के लिए लोग हजारों हजारों रुपे खर्च करते हैं वही होमियोपैथिकी छोटी छोटी मीठी मीठी गोलियों से बड़ी से बड़ी बिमारी भी बहुत तेजी से बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है होमिपधिक पद्धिती से बड़ी से बड़ी बिमारी का इलाद संबव है उसी में रोगी द्वारा उसके अनुभव रोगों का पूर्ण उपचार कैसे हो पाया आपके समक्ष पर स्तुत कर रहे हैं आईए सुनिये पेशेंट की जुबानी नमस्कार दोस्तों हमाई सहास हो पेशेंट माप लोगों स्वागत है आज मैं फिर आपके सामदे पर टेस्टेमोनियल उज्माजी में सामदे पर आई हुई है जिनका यहाँ पर हार्मला ट्रबल हार्मान से बहुत जाए दिक्कत थी जिसके वसे इनको हर में सीज कंबया थी और साथ में जब किने साट भी मैंसीजने जाती ठील पुर्षाण लंबी-लंबी ईस उससे को मतमें से खौन की पुए मोटी उज्माजी नहीं और में यह आग पूर्ण रूप से ठीक हो चुकी है, शाथ-8 मैने के इलाद करने कबार पूर्ण रूप से ठीक हो चुकी है, पिछले तीन-4 मैने उसे लगाता है, मैंसिज बढ़िया आ रही है, तो उजमाजी ने कहा कि सर में आपके साथ में लोगों तक पहुचाऊंगी कि हॉपएटिक से मेंसी स्टबल का इलाध बहुत बढ़ी होता है और बहुत सश्ञे में होता है यह बताने के लिए ओजमा जी आज हैं आपके स्टुट हुए अब ओजमा जी बताएंगी कि कहसे कैसे ठीक हुई क्या का समझत रहती थी ओजमाजी नहीं हैं मैं बहट नेगए हूं मुझे इमसी मतिमने तक दिश्ट मेंग थेंग करने सकता नहीं दोफखेन थे शります मुझे बहुत कम लोगें ङसी चपल कीमिंगे मेले कोई है. में मैं तो खुख करनाा का मिकलती है. की में अगमने बचल के मेत आउ grades a olduğative, मैं अरे aogphe बचल में देदि, अर होसा भी रहती थी तो उनोंने सहा सोमापेथी दवा यूस कर थी तो उनोंने याम्मी को वह दब बताई तो उनों मुझे डॉक्टर साफ के पास ले के आइई थी मैं डॉक्टर elt मेरी ब्लेदिंग बेदिय होना बंद होगिया। मेरे मुझे नाख भूर बंद होगी। मेरे पेट में दर्द और कमर में दर्द भी ठीक होगया। जो मुझे क्लोटिंग आती थी बोवी बंद हो गई, नॉर्मली एमसी होने लगी, पाँच महीने में मैं काफी हद तक खेत हो गई, छटे साथवे महीने में मैं पूर रूप से ठीक हो गई, मैं सबी लोगों को सलहा दूंगी कि आपकी कोई भी छोटी बड़ी बिमारीों के लिए सहास होमपैतिक में आएं और दिखाएं, यहाँ आपको हर बीमारी का हिलाज पूर रूप से मिल जाएगा, पूर रूप से बताया, कैसे कैसे हैं यहाँ पर आई और किस तरह से यह पूर रूप से ठीक हुई, इसी तरह से आप लोगों के, हर बीमारी का छोटी पूंट रुप से ठीक हो जकते हैं बड़े से बड़े विमारी हो रही है चोटी से फोटी विमारी हो यह लेडी ट्रबल में तो हों पर दीका बहुत लाजवाग रियर्ड है इसी तरह से मैं नई और टेस्टेमोलियल जो मुझे को मिलते रहेंगे जो तो आप लोगों तब बचाते रहूंगा नई वीडियो साथ मैं फिर मिलता हूं धन्यबाद नमस्कार उस्मा जी भी बोलेंगी असलम लेकूं